दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम जिस सेक्टर की बात करें वो रिन्यूएबल्स एनर्जी स्टॉक्स हैं। <clears throat> ये एक फिक्स्ड लिमिटेड है लिमिटेड है जो कि एक टाइम के बाद ख़त्म हो जाएगा, तो हमें नॉन रिन्यूएबल एनर्जी ख़त्म हो जाएगी, तो हमें रिन्यूएबल एनर्जी स्टॉक की ओर को जाना पड़ेगा। दोस्तों, रिन्यूएबल एनर्जी स्टॉक्स आने वाले टाइम में मल्टी बैगर बनेंगे। बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो गवर्नमेंट गवर्नमेंट <clears throat> है वो सब रिन्यूएबल एनर्जी को सपोर्ट करती हैं और धीरे धीरे सब अपना इन्वेस्टमेंट इधर ही कर रही है। India India एक लीडिंग कंट्री है जो रिन्यूएबल एनर्जी में काम कर रहा है। India में आने वाली टाइम बहुत अच्छा है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए। अगर आप इस सेक्टर में पैसा लगाना चाहते हैं तो ये आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है इस सेक्टर में आने वाले कुछ टाइम में। 2030 का आप टारगेट लेके चलते हो तो। ये वीडियो एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए दोस्तों, पर आप इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी ओर से पूरी अच्छे से छानबीन कर लीजिए। <clears throat> कभी भी लोन लेके इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है आपको। सबसे पहले इस सेक्टर को समझते हैं दोस्तों, इसके बाद जो रिलेटेड स्टॉक है उसके बारे में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से रिन्यूएबल एनर्जी स्टॉक आगे आने वाले टाइम में चलेंगे। जो सन विंड और हाँ, सन विंड एंड वाटर से जो हम एनर्जी क्रिएट करते हैं, बनाते हैं, उसको हम रिन्यूएबल एनर्जी के एनर्जी कहते हैं दोस्तों। रिन्यूएबल एनर्जी एक बहुत अच्छा सोर्स है जो हम नेचर से ले सकते हैं। लास्ट फाइव ईयर में, पाँच साल में जो सी ए जी आर दिया है सत्रह पॉइंट थ्री थ्री परसेंट के आसपास रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर ने दिया है, स्टॉक्स ने दिया है। India एक बहुत बड़ा रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी सौ पॉइंट सिक्सटी एट गीगावाट और चार सौ पचास गीगावाट दो हज़ार तीस तक इसका टारगेट है। सिक्सटी परसेंट सोलर एनर्जी से ये अपना लेना चाहता है। जो वर्ल्ड का बिगेस्ट सोलर पार्क है दोस्तों, वो जो ये भी India में है, जो चौदह हज़ार एकड़ में फैला है और फिफ्टी और फिफ्टी फोर स्क्वायर किलोमीटर है। बदला सोलर पार्क इसका नाम है और जिसकी पावर है by two two four five megawatt और two point two five gigawatt के आसपास। तो दोस्तों, रिन्यूएबल एनर्जी में बहुत आगे बहुत बड़ा स्कोप है और ये लीडिंग और India इसमें लीडिंग कंट्री बनना चाहता है। 2014 से 2021 तक 42 बिलियन यूएसडी अराउंड हो गया तुम्हारा थ्री लाख करोड़ के आसपास India का अभी कैपेसिटी है 250 परसेंट के आसपास। तो जो रिन्यूएबल एनर्जी स्टॉक्स हैं दोस्तों, ये आपको मल्टी बैगर बना सकते हैं। अभी आपको इसके बारे में उतना नहीं है, बट 2030 जैसे है इसमें टेन बिलियन डॉलर्स के आसपास है दोस्तों।
क्योंकि एक्चुअली इसमें शुरू में बहुत ज़्यादा डेट्स रहता है इन कंपनियों में, क्योंकि इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। पर धीरे धीरे जब सारा रिन्यूएबल एनर्जी की ओर पूरा वर्ल्ड जाएगा तो इसमें बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा, बहुत अच्छा ज़बरदस्त, आपने कल्पना भी नहीं करी होगी इस सेक्टर में। जो इस सेक्टर में जो बड़ी बड़ी कंपनियाँ जो STOCK MARKET में STOCK MARKET में जो लिस्टेड हैं दोस्तों, उन पर बहुत बड़ा हैवी डेप्ट है, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया आपको कि इसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगता है शुरू में। अब धीरे धीरे जब ये जाएंगे तो फिर प्रॉफिटेबल होना शुरू करेगा। 2 से 3 लाख इसके पैनल पे ही लग जाते हैं। तो जब ये बड़े स्केल में होगा तो शुरू में कंपनी को कर्जा लेना पड़ेगा बैंकों से, कहीं से भी, फिर उसका धीरे धीरे तो डेट ज़्यादा रहता है। और अभी इसकी उतनी खपत नहीं थी, पर आने वाले टाइम में धीरे धीरे इसकी जो कंज्यूमर, इसकी जो नीड बढ़ेगी तो इसमें डेफिनेटली सबको फ़ायदा होगा। <coughs> तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। बट फ्यूचर में इनके फंडामेंटल बहुत अच्छे हैं दोस्तों। और आप आज से ही अभी से एसआईपी करना शुरू कर दो इन स्टॉक्स में, तो देखिए आपका पोर्टफोलियो ऐसा एवरग्रीन रहेगा। ये भी एक हिसाब से रिन्यूअल इस पोर्टफोलियो बन जाएगा आपका। तो दोस्तों जो इसमें आपका जो पहला स्टॉक है दोस्तों वो है एनटीपीसी लिमिटेड। ये सरकारी कंपनी है, पावर सप्लाई करती है। एनटीपीसी दोस्तों ये एनटीपीसी लिमिटेड बहुत ज़बरदस्त कंपनी है। ये त, इसका जो पूरा नाम है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन है, अलॉन्ग विद सब्सिडी सब्सिडीज़ की बहुत सारी सब्सिडीज़ है। तो एनटीपीसी का बहुत अच्छा कारोबार है, ये सरकारी कंपनी है दोस्तों। पर आ, अभी तक तो थोड़ा सा ये नीचे ही चल रही थी, पर अब जब धीरे धीरे इसमें रिन्यूएबल की डिमांड बढ़ेगी तो ये स्टॉक भी आगे को भागेगा। इसकी जो कैपेसिटी है 447 वोट के आसपास है। सोलर एनर्जी पार्क है इसका 4.75 गीगावाट के आसपास, <clears throat> जैसा कि आप देख रहे हो। तो आप एनटीपीसी में एसआईपी करना शुरू कर दो दोस्तों, और धीरे धीरे अब नंबर ऑफ़ स्टॉक्स को बढ़ाओ। 2030 तक देखो ये कंपनी आपको मालामाल बनाएगी। <clears throat> 260 मेगावाट एनटीपीसी की जो कैपेसिटी है अभी करंट में, तो आज से ही इन स्टॉक पे ध्यान देना शुरू कर दीजिए। इसकी मार्केट कैप की बात करें तो one thirty one one ninety six के आसपास है। आर ओ इसका 12.6% के आसपास है। आर ओ सी इसका 8.57% के आसपास है। और इसका डेप्ट जो है इसका two zero eight five forty one crore के आसपास। डेप्ट टू इक्विटी इसका 1.61 है दोस्तों। तो कंपनी आने वाले टाइम में मल्टी बैगर बनने का पूरा दमखम रखती है। तो आपको इस इस स्टॉक को अपने रडार पे रखना है, ठीक है। फ्री जो कैश फ्लो है इसका 9162 के आसपास, ईपीएस का 15.8 के आसपास है दोस्तों। जैसे कि आप इस प्रमोटर होल्डिंग्स की 51.1% के आसपास मेनली उसी जो दूसरी दोस्तों, दूसरी जो हमारी कंपनी वो है Adani green energy limited, solar solar power plant इसका 250 मेगावाट राजस्थान में स्थित है। तो अडानी ग्रीन भी बहुत ज़बरदस्त कंपनी है, अडानी जी की कंपनी है दोस्तों। इसने अब ये रिन्यूएबल एनर ग्रीन एनर्जी आने वाला फ्यूचर इसी का है। इसकी जो कैपेसिटी है फाइव गीगावाट के आसपास है। तो आप इस स्टॉक को भी अपने माइंड पे रख सकते हैं और इसमें भी एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं 2030 तक। अगर इसकी मार्केट कैप देखेंगे तो 210 चार सौ सेवेंटी सेवन करोड़ के आसपास है दोस्तों। इसका आर ओ ई पच्चीस पॉइंट नाइन परसेंट है, आर ओ सी ग्यारह परसेंट के आसपास है। डेप्ट इसमें भी बहुत ज़्यादा है, forty three thousand five four five. Basically इन कंपनियों में डेप्ट होता ही है। डेप्ट इक्विटी सेवनटीन पॉइंट सिक्स सिक्स है। कंपनी को भी आप अपने माइंड पे रखिए दोस्तों। एन टी पी सी होगी पहली कंपनी, दूसरी होगी अडानी ग्रीन। तीसरी जो हमारी कंपनी है दोस्तों उसका नाम है, तीसरी जो हमारी कंपनी है उसका नाम है दोस्तों J S W energy limited. ये भी बहुत ज़बरदस्त कंपनी है। Hydro capacity one three nine one का है। सोलर पावर कैपेसिटी इसकी टेन पॉइंट टेन मेगावाट की, टारगेट कैपेसिटी दस मेगावाट दो हज़ार पच्चीस में करने की इन्होंने सोची है। जे एस डब्ल्यू एनर्जी लिमिटेड दोस्तों ये स्टॉक को भी अपने दिमाग में बैठा लो। Renewable energy six point eight gigawatt के आसपास, तो इसकी जो कैपेसिटी है ट्वेंटी गीगावाट है दो हज़ार तीस तक करने की। तो आप ये तीन स्टॉक को अपने माइंड में लेके चलो और आने इसमें एसआईपी करनी शुरू कर दो। आने वाले टाइम में आपको फ्यूचर मल्टी बैगर बनेंगे। इसकी अगर हम मार्केट कैप की बात करें तो forty eight thousand five four eight crore के आसपास, R O C five point nine four है, R O C eight point eight seven है, R O E five point nine four थी इसकी। डेप्ट इस पर eight thousand two sixty seven crore का है। तो ये भी एक बहुत डेप्ट इक्विटी पॉइंट फाइव टू है दोस्तों। तो ये तीन स्टॉक में आप ज़रा अपना टारगेट देना और ज़बरदस्त कंपनियां हैं। और एक स्टॉक और है दोस्तों, बोनस स्टॉक समझो इसको, ब्रोसिल रिन्यूएबल लिमिटेड। India में 77 परसेंट इसका कारोबार है, यूरोप में ट्वेंटी थ्री थ्री है। इसमें भी आप चाहे तो आने वाले टाइम में कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये भी बहुत ज़बरदस्त कंपनी है। इन चार स्टॉकों को आप ध्यान में रख के चले दोस्तों, आने वाले टाइम में आपको बेसब ज़रूर मल्टी बैगर बना के देंगे। आ, आ, तब तक के लिए धन्यवाद।